नमस्कार, मैं भी कृष्णा Gharelu Nuskhe Maa Ke चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे खर्राटों की, कि kharate kyu aate hain और उन खर्राटों का घरेलू ऐसा क्या उपचार हम करें, क्या इलाज क्या करें, क्या उपाय ऐसा करें कि ये kharate आने की समस्या दूर हो जाए। तो चलिए झटपट video प्रारंभ कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हम आज बात कर रहे हैं खर्राटों की। खर्राटों, kharate आने के बहुत सारे कारण होते हैं। या तो शरीर में फैट ज़्यादा है, या नाक की जो मसल्स हैं वो कमज़ोर पड़ जाती हैं, या हमारे लीवर में बहुत अच्छी तरह, हमारे जो लंग्स हैं, सॉरी, लंग्स में ऑक्सीजन की जो मात्रा है उसका बैलेंस नहीं है, जिसके कारण कि kharate आते हैं। अब हम ऐसा क्या करें? खर्राटे एक ऐसी समस्या है जो सोता है व्यक्ति वो तो सोता है, उसके अलावा और कोई नहीं सोता है। तो जिसको kharate आते हैं उसको तो कुछ पता नहीं होता, लेकिन दूसरे लोगों को सब पता होता है और वो नहीं सो पाते हैं। हम ऐसा क्या करेंगे? तो बहुत सारी दवाइयाँ भी आती हैं, लेकिन उसका टेम्परेरी असर होता है। लेकिन जो घरेलू उपाय होते हैं, घरेलू इलाज होते हैं, उनका परमानेंट असर होता है। तो खर्राटे यदि किसी व्यक्ति को आते हैं, कहा जाता है वैसे तो दूध हल्दी वाला रात को अगर पीते हैं या एक चुटकी हल्दी खाकर दूध पीते हैं तो उससे काफ़ी आराम होता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा आराम होता है कि पुदीने का तेल मिलता है मार्केट में। पुदीने का तेल सोने से पहले एक कप में थोड़ा सा गुनगुना पानी लेंगे, गुनगुना पानी, और उसमें पुदीने का जो तेल होता है वो दो बूंद डालेंगे और उससे अगर व्यक्ति गरारे करके सोता है तो कहा जाता है कि खर्राटे फिर नहीं आते, शनै शनै खर्राटे आने जो है वो बंद हो जाते हैं और धीरे धीरे ये समस्या समाप्त हो जाती है। इसके अलावा दालचीनी पाउडर, थोड़ा सा इतना सा दाल, एक चुटकी दालचीनी पाउडर गुनगुने पानी के साथ रात को अगर लेके सोते हैं तो भी खर्राटे आने की समस्या से निजात मिलती है, यानी परेशानी दूर होती है। इसके अलावा यदि kharate आने की समस्या फिर भी बराबर बनी हुई है तो एक लहसुन की कली को थोड़ा पीस कर, यानी कि लहसुन की कली का थोड़ा सा पेस्ट, और उसको आप पेस्ट को गिटक लें और ऊपर से गर्म पानी, आप थोड़ा गुनगुना पानी पी लें, तो कहा जाता है अगर रात में रेगुलर इन चीज़ों को करते हैं तो धीरे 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 खर्राटे आने की समस्या जो है वो दूर हो जाती है और फिर एक दिन आकर वो बंद ही हो जाती है। यानी कि जो अंदर की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाती है। जो म-, म-, नाक के जो अंदर की मसल्स कमज़ोर हैं, तो जो दालचीनी मैंने आपको बताई है या जो आप, अ, गरारे मैंने करने के लिए बताए हैं, ये चीज़ें उनमें भी बहुत फ़ायदा करती हैं। तो आशा करती हूँ ये जो नुस्खा है ये आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। मिलती हूँ एक और ज़बरदस्त नुस्खे के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जिसे चाहे उसे शेयर कीजिए। इस तरह के और तमाम नुस्खों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.